बेलकम टूर नेक्स एक जाओं आज है 23 फरवरी 2023 और 23 फरवरी 2023 से करेंट अफेस की जितने भी इंपोर्टेंट कुश्चिन बन सकते हैं सारे में इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर कुश्चिन से रेलेटेट इंपोर्टेंट फैक्ट वी मैं आपको बताऊंगा तो अंसर आपको कमेंट बॉक्स हों बताना है आज किस वीडियो की पीडियो की डिस्कसिन से डाउनलोड कर सकते हैं पीडियो आप हमारे टेलेग्राम गुरूप से भी डाउनलोड कर सकते हैं टेलेग्राम गुरूप पर आपको सारे पीडियो पे एक साथ मिल जाएंगी और ट 22 फर्वरी को बेशु चिनतं दिवस मनाये गिया तो इसकुषिन का बे अप्टिन इते हैं ये दुनिया वर में इसुकुष की गखलस और अंन्निक्खल्स समूं कि द्वारा मनाया जाता है बेशु चिनतं दिवस तो ये 22 को अचा अब एक फरवरी को बारती तट रक्षक दिवस मनाए गया, दो फरवरी को बेसु आद्र भूमी दिवस मनाए गया, चार फरवरी को बेसु कैंसर दिवस और अंतरास्टी मानब बंदुत दिवस मनाए गया, साथ फरवरी को सेफर इंटरनेट डे मनाए गया, 10 फरवरी को 200 दलहन दिवस मनाया गया 11 फरवरी को 200 यूनानी दिवस और बिज्ञान में मैलाओं और लड़कियों का अंतरास्टी दिवस मनाया गया 12 फरवरी को अंतरास्टी डारबिन दिवस मनाया गया 13 फरवरी को 200 रेडियो दिवस मनाया गया पंद्रे फरवरी को अंतरास्टी बाल कैंसर दिवस मनाए गया, सत्रे फरवरी को बैस्विक परेटन लचेलापन दिवस मनाए गया, उन्नेस फरवरी को छत्रपति सिवाजी माराज की जैनती मनाए गई और उन्नेस फरवरी को ही आठमा म्रदा स्वास्ते काड दिवस मनाए बेस फरवरी को पराक्रम दिवस मनाया गया और बेस फरवरी को ही बेस्टु सामाजिक न्याय दिवस मनाया गया अच्छा 21 फरवरी को अंतरास्टी मात्र बासा दिवस मनाया गया तो फरवरी में अब तक इतने important ये मनाए गए हैं ये आपको याद रखने हैं अच्छा आज किस वीडियो का हम target रखते हैं चाली से लाइक का तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है एलपो लगता है तब आप इस वीडियो को like और share जड़ुक्या करो और मैं आपको भी वोलता हूँ daily morning mode कर सबसे पहले अपने लेग target fix करो चाहे छोटा सा ही target fix करो लेकिन daily morning mode कर सबसे पहले अपने लेग target fix करो और फिर अपना पूरा दिन उस target को अचेव करने में लगा दो आपकी life automatically अच्छी हो जाएगी ने question है हाली में गुलाब चंद कटारिया ने किस राजिके राजिपाल के रूप में सपत ली है तो अभी असम के नए राजिपाल के रूप में गुलाब चंद कटारिया ने सपत ली तो इस question का day options है ये है गुलाब चंद कटारिया और अब ये असम के नए गवर्नर बन और अब असम के नए गवर्नर बने हैं गुलाब चंद कटारिया अच्छा अभी असम का नया डीजी पे ग्यानेंद प्रताप सिंग को न्यूत किया गया असम सरकार ने मटिया बाग हवा महल का अधिग्रेड किया है असम के मंत्री मंडल ने सफाई कर्मचारी आयोग बनाने क के लिए बिद्यक को मंजूरी दी पूर्वोत्तर के पहले युनानी चिकित्सा चेत्रे केंद्र का उद्गाटन असम के सिल्चर में किया असम के मुख्यमंत्री ने बाजरा मिसन की सुरुआत की ट्रेज ब्योंड फॉरेस्ट कारिकरम ये असम में सुरू हुआ असम में कट काजी रंगा, मानस, ओरंग, डिबरुसेकोब, रायमोना और देहिं पठ गई ये असम के इंपोर्टेंट नेशनल पार्क है जिसमें से काजी रंगा नेशनल पार्क सबसे ज्यादा इंपोर्टेंट है ये एक सिंग वाले गेंडे के लिए फेमस है और ये भारत का इकलौत मुझता इसा नेशनल पार्क है जो सेटिलाइट फॉन से कनेक्ट हो चुका है ये भी आपको याद रखना है नार ये चूशन है केस देश ने आट सो अरव डॉलर के मेगा प्रोजेक्ट मुकाब की गोशन की है तो अबी साओधी अरभ ने आट सो अरव enacted मुकाब की गोशन और उचाई भी 400 मीटर होगी तो ये दुनिया का सबसे हाइटेक सहर बनाया जाएगा मुकाब ये साओधी अरब में बनाया जाएगा इस सहर में क्या होगा लगबग एक लाग चार हजार फ्लैट्स होंगे नौ हजार होटल्स रूम होंगे और 14 लाक स्कॉर मेटर का आफिस एरिया होगा ये दुनिया का सबसे हाइटेक सहर होगा मुकाब इसको साओधी अरब में बनाया जाएगा अब साओधी अरब तो ये है मैप में साओधी अरब साओधी अरब की केपिटल क्या है रियाड साओधी अरब की करणसी क्या है साओधी रियाल और साओधी अरब के केकिंग कौन हैं सलमान बिन अब्दल अजीच अल सौधी है अभी साओधी अरब से दुजर 23 में अंत्रिच मिसन पर जाने वाली पहली महिला रायाना बर्नावी बनी है बर्नावी रायाना वर्नावी अच्छा पूर्तगाल के स्ट्राइगर क्रिस्टियानो रुनाल्डो अल नासर फुटवल कलब से जुड़ गये है दलाइन नमक दुनिया का पहला वर्टिकल सेहर अभी सबुदी अरब में इस्तापित किया जाएगा next question है हाली में 18 में बेसु सुरक्छा कॉंग्रेस कहा आयो जित हुई है तो अभी जैपूर में 18 में बेसु सुरक्छा कॉंग्रेस आयो जित हुई तो इस question का C options है हुई है हाली में 2023 अर्जेंटीना ओपन खिताब किस ने जीता है तो अभी कार्लोस अलक राज ने 2023 अर्जेंटीना ओपन खिताब जीता है तो इसको शिंका बे ओप्शन्स है एटीपी खिलाडी बने एटीपी यानि कि असोसीशन ओफ टैनिस प्रोफेस्टनल्स नोबाक जोकोविच ने छटा एटीपी फाइनल्स किताब जीता है आई टीटीएफ के एथिलीट आयोग में चुन्ने जाने वाले भारती सरत कमल बने हैं और स्विट्जलेंड ने ऑस्ट बारती टेलीफोन उद्योग के नए CMD नुक्त हुए तो इस कुश्यन का A options है यह हैं राजी सराय यही भारती टेलीफोन उद्योग के नए CMD अपोइंट हुए हैं अच्छा अब ये नेती आयोग का नया CEO वे वी आर सुब्रमन्यम को नुक्त किया गया बारती अमेरिकी न अनिके सुनील तलाटी को अपना नया अध्यक्ष नुक्त किया है और इलाबाद हाई कोट का मुख्य नया दीज राजेस बिंदल को नुक्त किया गया ने हुशन है हाली में कहां ओला उबर और रैपिडो बाइक टेक्सी पर प्रतिबंद लगाया गया है तो ओला उबर और रैपिडो की जो बाइक टेक्सी थी इन पर अभी दिल्ली में ततकाल प्रतिबंद लगाया गया है तो इसकुशन का से ओप्सन सही है ऐसी कंप्लेंट थी कि लोग अपनी परसनल वाइक्स को इस बाइक टेक्सी की रूप में यूज कर रहे थे इसलिए ओला उबर रैपिड नित्री थीं और अइमी पुरुषकार के लिए सेलेक्ट होने वालिए अभी इनका निधन होगया तो इसकुशन का से ओपसन सही है ये थीं अएमी नामन के अभी लगराब ऑँशन इनका अभी निधन हुआ है कि हाली मे किस देशिनने म्यूनिक सुरक्षा सम्मेलन की मेजबानी की है तो अब एज जर्मनी ने म्यूनिक सुरक्षा सम्मेलन की मेजबानी की यानि किस कुछिन का ए ओप्सन सही है म्यूनिक सुरक्षा सम्मेलन इसकी मेजबानी जर्मनी ने की है यह एक बैस्विक सुरक्षा के मुद्धों पर केंदरित सम्मेलन है अब जर्मनी ने इसकी मेजवानी की तो ये है मैप में जर्मनी जर्मनी की πैपिटल क्या है बरलिन जर्मनी की करंसी का है यूरो जर्मनी के प्रेजेन टाइम पर प्रेसिडेंट कौन है फ्रेंक वॉल्टर इस्टेन वेयर और जर्मनी के प्रजेंट टाइम पर चांसलर कौन है उलाफ स्कॉल्ज नए क्यूशन है हाली में सांस्कृतिक संबंदों को बढ़ावा देने के लिए किस देश ने भारत के साथ मैत्री सांस्कृतिक साज़दारी की है तो अभी ऑस्टेलिया ने सांस्कृतिक संबंद मैत्री संबंदों को बढ़ावा देने के लिए बारत के साथ मैत्री सांसकृतिक साज़दारी की तो इस कुशन का बे औप्सटेलिया ने सी अऽिज ड़िये अच्छा अभी जासूसी चिंताओं को लेकर औस्टिलिया अपने कार्यालेओं में जो चैनीज केमरे लगे हुएं उनको हटाएगा औस्टिलिया ने अपनी करेंसी से ब्रिटेस राजसाई की तस्वीरें हटाने की गोश्ण की है औस्टिलिया की मैला क्रिकेटर वैलिंडा क्लार्क ने खुद अपने मूर्ती का अनावरण किया है और वेना नायर को औस्टिलिया में प्रदार मंतरी पुरुसकार में लाया है ने क्यों शिन है हाली में उत्तर प्रदेश के आगरा में दस दिवसी ताज महुतसब का उद्गाटन किस ने किया है तो उत्तर प्रदेश सरकार में उच्छ सिक्षा मंतरी है योगेंद्र उपाद्या है इनोंने अभी आगरा में दस दिवसी ताज महुतसब का उद्गाटन किया तो इस question का say options आई है अब उत्तरप्रदेश तो ये है map में उत्तरप्रदेश उत्तरप्रदेश की capital क्या है लखनव और लखनव किस नदी के किनारिश्तित है गोमती नदी किनारिश्तित है उत्तरप्रदेश के चेपनिश्टर है योगी आतनाथ उत्तरप्रदेश की governor है अब ये उत्तरप्देश सरकार ने फैमिली आईडी पोर्टल लॉंच किया 24 जनवरी को उत्तरप्देश का इस्तापना दिवस मनाया गया उत्तरप्देश सरकार प्रकृत्ती और पक्षी महुतसब के साथ में संस्क्रड की मेजवानी करेगी उत्तरप्देश के मुख्यमंत्री ने लड़कियों के लिए आरो एंडी पहल प्रसिक्चर कारिक्रम शुरू किया और उत्तरप्देश के मुख्यमंत्री ने बे एफस बैस्विक सेंट वीजा आविदन केंदर का उदगाटन किया बे एफस यानि के वेजा फैसिलिटेशन सेंटर ने क्यूशन है हाली में किसने 2027 तक महिला प्रेमियर लेग के लिए सेरसक प्रायूजन अधिकार प्राप्त किये है तो अभी टाटा समूँ ने 2027 तक के लिए बिमेन प्रेमियर लीग की टाटा ग्रूप ने हासिल किया है ने खूशन है हाली में किसे अंतराष्टी मात्रभासा पुरुषकार से सम्मानित किया गया तो डॉक्टर महेंद्र मिस्टरा को अंतराष्टी मात्रभासा पुरुषकार से सम्मानित किया गया तो इसकुशन का बे ऑप्सन सही है बंगलादेश की प्राइम निश्टर सेख हसीना ने डॉक्टर महेंद्र मिस्रा को अंतरास्टी मात्रभासा पुरुसकार से सम्मानित किया है आप इमेज में देखिए ये जो सेख हसीना से अवार्ड ले रहे हैं यही हैं डॉक्टर महिंद नुमिसरा इनको अंतरास्ती मात्रभासा पुरुसकार से सम्मानित किया गया अभी यूनेस्को सांति पुरुसकार से एंजिला मॉरकल को सम्मानित किया गया राखी कपूर ने नाव यूब्रेट के लिए गूल्डन बुक्स अबाट 2023 जीता है म्यूजिक कंपूजर रेके केजी ने प्रतिष्टित ग्रैमी अबाट 2023 जीता है सरफ्स्रेश्ट अविनेत्री के लिए औसकर नमंकन पाने वाली पहली ACI एम योह बनी है और अम्बिका सुतन मंगर ने ओड़क कुझल पुरुसकार जीता है ने क्यूशन है हाली में दमित्री दमित्रुक को केस देश की मुक्यबाजी टीम का कोच नियुक्त किया गया तो दमित्री, दमित्रुक इनको अभी भारत की मुक्यबाजी टीम का कोच नियुक्त किया गया तो इस कुशन का A option सही है आप image में देख लीजिए ये हैं दमित्री, दमित्रुक और इनको भारत की मुक्यबाजी टीम का कोच नियुक्त किया गया है ने क्यूशन है हाली में 2023 का ग्यानपन पुरुसकार किसे दिया गया है तो बे मद्द सूधनन नायर को 2023 का ग्यानपन पुरुसकार दिया गया है तो इस क्यूशन का C options है यह हैं प्रसिद कभी मद्द सूधनन नायर इनको 2023 का ग्यानपन पुरुसकार दिया गया अब लास्ट वीडियो के question का answer last video मैंने आप से question पूझा था कि हाली में किसने 2023 रडजी ट्रॉफी का किताब जीता है तो अभी सौरास ने पस्चे मंगाल को हरा कर 2023 का रडजी ट्रॉफी किताब जीता तो इस question का a option सही था और लगबग सभी इस्ट्रेणिस का answer सही दिया में आपको एक बार फिर बोलूँगा question के बारे मैं आपको जितना ज्यादा से ज्यादा पता हो आप लिखा करो क्योंकि जो चीज़ें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं बूलते अब आपके लिए आज का question आपके लिए आज का question है हाली में भारत के 80 में grandmaster कौन बने है चार option दिये गये हैं इन में से आपको अपना answer बताना है और इसके अलाबा हम हमारे facebook page पर previous question daily post करते हैं तो आप facebook पर next exam सर्च करके हमारा facebook page जोइन कर सकते हैं क्योंकि previous question आपको बहुत help करते हैं अगर आपको किसी question में कोई doubt होता है या आपको अपने careers related भी कोई problem है तो आप instagram पर indresrc instagram पर indresrc सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी doubt कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं अच्छा आज किस video का target जरू याद रखना आज किस video का target है 40 यह लाइक का तो अगर यह video आपको अच्छा लगा है help लगा है तब आप इस video को like और share जरू किया करो और आपके पास जो भी study related whatsapp और facebook group हैं उनमें आप इस video को share जरू कर दिया करो तो यह था आज का हमारा current affairs का video आपको यह video कैसा लगा please comment box में जरू बताना और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस channel को subscribe नहीं किया है तो इसे आप subscribe जरू कर लेजी आपको इस channel से निश्चित ही मदद मिलेगी जब बे आपसे subscribe करेंगे तो बरावर में एक bell icon बनके आएगा आप उस bell icon पर जरू क्लिक कर लेए जिससे कि आपको daily morning में current affairs की video मिलती रहे next exam always video thanks for watching